कुंभ में जब करोड़ों लोग प्रयागराज में आएँगे तो वहाँ उन्हें भारतीय संस्कृति के दर्शन भी होंगे। इसके लिए एक संस्कृत गाँव बसाया जा रहा है। हमारे साथ पर्यटन मंत्री रीता बहुगुणा जोशी जी हैं। हम इन्हीं से बात करते हैं कि वो कैसा पर्यटन गाँव होगा जो इनका विभाग तैयार करवा रहा है। रीता जी, कैसा होगा पर्यटन गाँव, संस्कृत गाँव?
देखिए, एक संस्कृति ग्राम का गाँव का एक स्थापना कुंभ मेले के अवसर पर इलाहाबाद में हो रहा है। दस एकड़ ज़मीन में इसकी स्थापना की जाएगी और इसमें भारत की जो संस्कृति है, मानव जाति की जो उत्पत्ति है, उससे जोड़ते हुए उसको प्रदर्शित किया जाएगा। ख़ासतौर से हमारे जो आदिकाल से जो हमारे सांस्कृतिक जो धाराएँ हैं, जो धार्मिक धाराएँ हैं, जो हमारे अलग अलग हमारे जो संगम की का जो पूरा इतिहास है, ये पूरा प्रयागराज के इतिहास से जोड़ते हुए उसको प्रस्तुत किया जाएगा और बहुत ही वृहद स्तर पर हो रहा है। इसके लिए विशेषज्ञों को चिन्हित किया गया है और तरह तरह से कुछ जो है वो फिल्म्स के द्वारा भी होगा, कुछ पेंटिंग्स होंगी, कुछ मुरल्स होंगे, कुछ उस तरह उस समय पे किस प्रकार के धीरे धीरे कैसे औजार, कैसे वस्त्र, कैसे कैसे उत्पत्ति हुई, कैसे इसके ग्रंथों की लेखनी हुई, कैसे हिंदू धर्म का उद्भव हुआ और फिर आखिरकार कि किस क्यों संगम का इतना महत्व है। ये सारे विषयों को लेते हुए भारतीय संस्कृति और भारतीय परंपराओं को प्रदर्शित करने के लिए इसको इसका आयोजन किया जा रहा है।
ये कब तक तैयार हो जाएगा?
अब आपको स्वाभाविक है कि पंद्रह से अगर कुंभ प्रारंभ हो रहा है तो दिसंबर के अंत तक हम लोग बिल्कुल तैयार होंगे। लेकिन जब कोई एग्जीबिशन लगती है इस तरह की या प्रदर्शनी लगती है तो उसको तो आखिरी वक्त तक भी तैयारी होती रहती है। लेकिन इस ये ग्राम जो एक अद्भुत अनुभव देने वाला ग्रामों का पहली बार कुंभ के इतिहास में इस प्रकार का आयोजन किया जा रहा है, ताकि जो श्रद्धालु आएँ, जो भारतवासी आएँ, जो विदेशी आएँ, वो सिर्फ संगम को ही नहीं बल्कि भारत की आध्यात्मिक परंपराओं को, धार्मिक परंपराओं को, सामाजिक परंपराओं को समझ कर जाएँ, तो एक पूरी सांस्कृतिक रूपरेखा उसमें प्रस्तुत की जाएगी।
धन्यवाद। तो संस्कृत गाँव तैयार हो जाएगा और यह पहली बार हो रहा है कुंभ के इतिहास में जब लोगों को भारतीय संस्कृत के दर्शन हो सकेंगे। अखिलेश तिवारी, ईटीवी के लिए लखनऊ से।